स्टूडेंट्स, हम डिस्कस करेंगे इंपॉर्टेंट न्यूज़ के बारे में। स्टूडेंट्स, न्यूज़पेपर का जो डिस्कशन है उसको स्टार्ट करने से पहले प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से क्वेश्चन है उसको हम यहाँ पे प्रैक्टिस करेंगे। स्टूडेंट्स, क्वेश्चन पूछा गया है कि मोदेरा का जो सन टेम्पल है उसका कंस्ट्रक्शन आपको किस डायनेस्टी के रूल के समय देखने के लिए मिलता है। तो स्टूडेंट्स, प्रेजेंट समय के अंदर जो मोदेरा का जो सन टेम्पल है वो सिचुएटेड है गुजरात स्टेट का जो नॉर्दर्न पार्ट है वहाँ पे मेहसाणा डिस्ट्रिक्ट है। मेहसाणा डिस्ट्रिक्ट के अंदर में आपको जो मोदेरा का जो सन टेम्पल है वो देखने के लिए मिलता है। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा इसको प्रोटेक्ट भी किया गया है स्टूडेंट्स मोदेरा के सन टेम्पल को। UPSC के द्वारा आप देखिए कि सन टेम्पल के पर्सपेक्टिव से क्वेश्चन है वो पूछा गया था प्रीलिम्स के एग्जाम के अंदर में, तो आपको सन टेम्पल्स के रिगार्डिंग में जो इन्फॉर्मेशन है वो ज़रूर से होना चाहिए। स्टूडेंट्स, मोदेरा का जो सन टेम्पल का जो कंस्ट्रक्शन है आपको सोलंकी डायनेस्टी के रूल के समय देखने के लिए मिलता है। आप देखिए कि सोलंकी डायनेस्टी को चालुक्य डायनेस्टी की एक ब्रांच के रूप से भी डिस्कस किया जाता है काफ़ी सारे स्कॉलर्स के द्वारा। सोलंकी डायनेस्टी के अगर हम रूलर के पर्सपेक्टिव से डिस्कस करें तो आप देखिए कि भीमा फर्स्ट नाम के एक जो किंग है वो हुआ करते थे। भीमा फर्स्ट का जो रूल है उसी दौरान में आपको ये मोदेरा का जो सन टेम्पल का जो कंस्ट्रक्शन है वो देखने के लिए मिलता है। आप देखिए कि भीमा फर्स्ट का जो टेन्योर है 1026 से लेकर 26 का जो 27 का जो समय है उस दौरान में भीमा फर्स्ट का जो रूल है वो हुआ करता था। राजस्थान का जो सदर्न पार्ट है वहाँ पे आप देखिए कि दिलवाड़ा जो जैन टेम्पल्स हैं, दिलवाड़ा के जो जैन टेम्पल्स हैं उनका भी जो कंस्ट्रक्शन आपको भीमा फर्स्ट के थ्रू ही देखने के लिए मिलेगा। तो स्टूडेंट्स, भीमा फर्स्ट के द्वारा मोदेरा का जो सन टेम्पल है उसका कंस्ट्रक्शन किया गया। दिलवाड़ा के जो जैन टेम्पल्स हैं उनका भी जो कंस्ट्रक्शन है राजस्थान के अंदर आपको भीमा फर्स्ट के द्वारा ही देखने के लिए मिलता है। स्टूडेंट्स, अगर हम डिस्कस करें भीमा फर्स्ट का जो क्वीन है उनके बारे में तो आप देखिए रानी उदयमती है। रानी उदयमती के द्वारा गुजरात के अंदर एक इंपॉर्टेंट मॉन्यूमेंट है प्रेजेंट समय के अंदर में, रानी की वाव। वाव बेसिकली आप देखिए कि एंशिएंट समय में एक वाटर हार्वेस्टिंग के रिगार्डिंग में एक इंपॉर्टेंट जो इंस्टीट्यूशन है वो आपको देखने के लिए मिलता है, जिसको कि राजस्थान हरियाणा के अंदर बावड़ी के रूप से जानते हैं। तो आप देखिए कि जो बावड़ी है, जो वाव का जो कॉन्सेप्ट है वो यहाँ पे रानी उदयमती के द्वारा कंस्ट्रक्ट किया गया है, जिसको कि हम रानी की वाव के रूप से जानते हैं। गुजरात का जो पाटन स्टेट, पाटन डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे ये सिचुएटेड है। स्टूडेंट्स, अगर हम यहाँ पे डिस्कस करें भीमा फर्स्ट के ही बारे में तो आप देखिए कि भीमा फर्स्ट के ही टेन्योर के समय में आपको जो फॉरेन इन्वेजन है वो भी आपको देखने के लिए मिलता है। सोमनाथ का जो टेम्पल है उसके उसके ऊपर जो अटैक है वो आपको भीमा फर्स्ट के ही टेन्योर के समय देखने के लिए मिलेगा। तो स्टूडेंट, सोमनाथ के ऊपर अटैक किसके द्वारा किया गया था 1026-27 के समय में, उसके बारे में आप कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर बताना, ये आपका होमवर्क है। स्टूडेंट्स, इसके अलावा अगर हम जो अलग अलग ऑप्शंस यहाँ पे दिए गए हैं उनके बारे में डिस्कस करें तो आप देखिए कि जो गुर्जर प्रतिहार डायनेस्टी है उसका भी रूल आपको north western part of India के रिगार्डिंग में ही देखने के लिए मिलेगा। बट आप देखिए कि इनका जो टाइम पीरियड है सेवन टू एट सेंचुरी का जो समय है इनका टाइम पीरियड हुआ करता था। उस समय में आपको यहाँ पे तो तीन डायनेस्टीज है उनका एक स्ट्रगल है वो देखने के लिए मिलता है कन्नौज नाम का जो सिटी है उसके पर्सपेक्टिव से। प्रेजेंट समय में जो कन्नौज है स्टूडेंट्स वो कहाँ पे सिचुएटेड है, उत्तर प्रदेश के अंदर सिचुएटेड है।
आप देखिए कि कन्नौज बेसिकली सिल्क रूट का जो पार्ट है वो हुआ करता था और सिल्क रूट का पार्ट होने की वजह से एक इंपॉर्टेंट पावर सेंटर के रूप से डेवलप हुआ है कन्नौज हर्षा हर्षवर्धन का जो टाइम पीरियड है उसी दौरान में। स्टूडेंट्स, हर्षवर्धन की डेथ के बाद में कन्नौज को कैप्चर करने के पर्सपेक्टिव से तीन डायनेस्टीज़ का जो आपको स्ट्रगल है वो देखने के लिए मिलेगा। सदर्न पार्ट से जो राष्ट्रकूट डायनेस्टी हुआ करता था, वेस्टर्न पार्ट से आप देखिए कि गुजर प्रतिहार डायनेस्टी है वो आपको देखने के लिए मिलेगा और ईस्टर्न पार्ट से जो पाला डायनेस्टी है वो आपको देखने के लिए मिलता है। पाला डायनेस्टी के द्वारा भी काफ़ी कुछ कंस्ट्रक्ट किया गया है। स्टूडेंट्स, आपको बुद्धिज्म का जो प्रमोशन है वो पाला डायनेस्टी के थ्रू देखने के लिए मिलता है। काफ़ी सारी यूनिवर्सिटी है उनका भी कंस्ट्रक्शन आपको पाला डायनेस्टी के द्वारा उनका कंस्ट्रक्शन और रिवाइवल है वो आपको पाल डायनेस्टी के थ्रू ही देखने के लिए मिलेगा, जो कि बंगाल का जो रीजन है वहाँ से रूल किया करते थे। राष्ट्रकूट डायनेस्टी जो सदर्न पार्ट के अंदर है, आप देखिए कि यहाँ पे ऑप्शन के अंदर भी दिया गया है राष्ट्रकूट डायनेस्टी और गुजर प्रतिहार के बारे में। राष्ट्रकूट डायनेस्टी के द्वारा जो एलोरा का जो केव्स है उसमें जो केव नंबर 16 है, आप देखिए केव नंबर 16 के अंदर किसका टेम्पल है, कैलाशनाथ जो टेम्पल आपको देखने के लिए मिलता है। उसका जो कंस्ट्रक्शन है आप देखिए कि राष्ट्रकूट डायनेस्टी के जो रूलर्स हैं उनके द्वारा ही किया गया। राष्ट्रकूट डायनेस्टी के बारे में अगर हम डिस्कस करें तो स्टूडेंट जो चालुक्य डायनेस्टी हुआ करती थी, जो पुलकेशिन सेकंड का जो डायनेस्टी है चालुक्य डायनेस्टी, उस चालुक्य डायनेस्टी के ये छत्रप हुआ करते थे, but Chalukya dynasty later form के अंदर में वो आपको कमजोर डायनेस्टी देखने के लिए मिलती है। तो आप देखिए उसी समय में अपने आप को इंडिपेंडेंट और डिक्लेयर कर देंगे। दंती दुर्गा के द्वारा जो राष्ट्रकूट डायनेस्टी है उसको स्टेब्लिश किया गया था। मान्यखेट इनका कैपिटल हुआ करता था। राष्ट्रकूट डायनेस्टी का जो कैपिटल है वो क्या है, मान्यखेट। और एक इंपॉर्टेंट जो किंग इनके समय में जो हुआ करते थे वो आपको देखने के लिए मिलते हैं। अमोघ वर्ष नाम के एक रूलर है जिनके द्वारा कवि राजमार्ग है उसको लिखा गया था, उनके द्वारा अमोघ वर्ष नाम के एक रूलर आपको देखने के लिए मिलते हैं। और भी काफ़ी सारे रूलर्स हैं जो फेमस हैं यहाँ पे वॉरफेयर की एक्टिविटी के रिगार्डिंग में। स्टूडेंट्स, अगर हम गुजर प्रतिहार डायनेस्टी के बारे में रीड करें तो आप देखिए कि इनके एक इंपॉर्टेंट जो कोर्ट पोइट है वो आपको देखने के लिए मिलते हैं, जिनका नाम है राजशेखरा है वो हुआ करता था। एक इनके कोर्ट पोइट हुआ करते थे, क्या नाम है, राजशेखरा। स्टूडेंट्स, इसके अलावा अगर हम चंदेला डायनेस्टी के बारे में डिस्कस करें तो आप देखिए कि Chandela dynasty central part of India से रूल किया करते थे। इनके द्वारा भी काफ़ी सारे जो टेम्पल्स हैं उनको कंस्ट्रक्ट किया गया है। और जब भी हम Nagara school of temple architecture के बारे में रीड करते हैं, आप देखिए कि हम किसके बारे में रीड करते हैं, नॉर्दर्न इंडिया के जो टेम्पल आर्किटेक्चर है Nagara school of temple architecture के बारे में, तो आपको जो तीन इंपॉर्टेंट स्कूल देखने के लिए मिलती हैं, एक तो आप देखिए कि उड़ीसा स्कूल है, एक आप देखिए कि उड़ीसा स्कूल है, एक सेंट्रल पार्ट ऑफ इंडिया का जो स्कूल है जिसको कि चंदेला स्कूल के नाम से भी जानते हैं, या सेंट्रल पार्ट ऑफ इंडिया के अंदर जो टेम्पल कंस्ट्रक्शन का जो टाइप्स है, और आपको वेस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया के जो टेम्पल कंस्ट्रक्शन है जो आपको सोलंकी स्कूल के अंडर में देखने के लिए मिलते हैं। तो आप देखिए कि चंदेला स्कूल है, सोलंकी स्कूल है और हमारा जो उड़ीसा स्कूल है, ये Nagara school of temple architecture के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स हैं, जिनके बारे में यहाँ पे आप जब आर्ट एंड कल्चर को रीड करोगे उसके बारे में आप रीड करोगे स्टूडेंट्स इन सभी के पर्सपेक्टिव से।
तो आप देखिए ये मोदेरा के सन टेम्पल के बारे में है। स्टूडेंट्स नेक्स्ट हम यहाँ पे प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से कुछ फैक्ट्स हैं उनको डिस्कस करते हैं। आप देखिए कि लोहारा डायनेस्टी के बारे में है, कहाँ से रूल किया करते थे, जम्मू एंड कश्मीर का जो एरिया है, जम्मू एंड कश्मीर का जो एरिया है वहाँ से ये रूल किया करते थे। स्टूडेंट्स लोहारा डायनेस्टी के जो रूलर्स हैं, लोहारा डायनेस्टी के जो रूलर्स हैं उनके द्वारा बेसिकली आप देखिए कि जब मोहम्मद मोहम्मद गजनी के द्वारा इंडिया के अंदर अटैक किया जाता है तो उस अटैक के दौरान में इनके द्वारा नॉर्थ वेस्ट पार्ट के अंदर में जो डिफरेंट डिफरेंट डायनेस्टीज हुआ करती थी उनको सपोर्ट किया गया था। इसी वजह से मोहम्मद के द्वारा बेसिकली जम्मू एंड कश्मीर के अंदर अटैक किया गया। लोहारा डायनेस्टी का एक आपको फोर्ट देखने के लिए मिलता है, उसको कभी भी जो मोहम्मद के द्वारा उसको कभी भी डिफीट नहीं किया गया, उसी वजह से ये जो लोहारा डायनेस्टी है वो आपको काफ़ी बार न्यूज़ के अंदर भी देखने के लिए मिलेगा। स्टूडेंट जो क्वीन डिड्डा हैं, जिनको कि आप देखिए कि Catherine of Jammu and Kashmir के नाम से भी जानते हैं, जो क्वीन डिड्डा है उनका डेथ होता है 1003 के समय में। 1003 के समय जब क्वीन डिड्डा का डेथ होगा तो आप देखिए उनके जो अडोप्टेड सन हुआ करते थे उनके द्वारा इस लोहारा डायनेस्टी है उसका इस्टेब्लिशमेंट किया जाता है। लोहकोट नाम का इनका जो फोर्ट है वो काफ़ी ज़्यादा फेमस है। आप देखिए कि आपने काफ़ी बार कश्मीर का जो क्रोनोलॉजिकल हिस्ट्री के रिगार्डिंग में राज तरंगनी नाम का एक बुक है उसके बारे में रीड किया होगा, जिसको किसके द्वारा लिखा गया है, कल्हण के द्वारा उसको लिखा गया है। तो स्टूडेंट्स ये जो राज तरंगिनी का जो राइटिंग है इसी लोहारा डायनेस्टी का टेन्योर के समय में या जो क्वीन डिड्डा का जो समय है उस समय भी आपको देखने के लिए मिलेगा। हर्षा नाम की एक इंपॉर्टेंट रूलर हुआ करते थे। आप देखिए ये हर्षवर्धन नहीं है, जो हर्षवर्धन कन्नौज से रूल किया करते थे। इनिशियल समय में थानेसर जो हरियाणा के अंदर सिचुएटेड है वहाँ से जो रूल किया करते थे, ये वो हर्षवर्धन नहीं है, ये डिफरेंट जो हर्षा है जो लोहारा डायनेस्टी से रिलेटेड है। आप देखिए ये प्रोमिनेंट रूलर हुआ करते थे इस लोहारा डायनेस्टी को, जिसको कि 1003 के समय में क्वीन डिड्डा है उनकी डेथ के बाद में सेटअप किया गया था। कुछ फेमस पोइट हैं वो भी हुआ करते थे इन्हीं के समय में, जिनकी कुछ राइटिंग्स हैं उनको यहाँ पे डिस्कस किया गया है। तो आपको ये लोहारा डायनेस्टी के बारे में ज़रूर से पता होना चाहिए। क्वीन डिड्डा के बारे में आपको एनसीईआरटी का जो बुक्स है उनके अंदर भी मेंशन है वो देखने के लिए मिलता है। आप देखिए कि लोहारा डायनेस्टी के बाद में आपको यहाँ पे सुल्तान जो शम्सुद्दीन है वो पावर के अंदर में आते हैं 1338 के समय में। तो लोहारा डायनेस्टी का जो समय है आप देखिए 1003 से लेकर 1338 का जो समय है वो आपको देखने के लिए मिलता है। दो पार्ट्स के अंदर लोहारा डायनेस्टी का रूल आपको देखने के लिए मिलेगा, पार्ट वन है, पार्ट सेकंड है, दो दो तरीके से आपको इनका रूल है वो आपको देखने के लिए मिलता है। Newspaper का जो डिस्कशन है उसको स्टार्ट करते हैं। इलेक्शन कमीशन के बारे में डिस्कस किया गया है कि हमारे इलेक्शन के जो डिफरेंट डिफरेंट फेजेस के अंदर इलेक्शन को कंडक्ट किया गया। और आप देखिए कि काफ़ी मैराथन जो पोलिंग सेशन है वो देखने के लिए मिला है, काफ़ी लॉन्ग लॉन्ग जो टेन्योर है वो आपको देखने के लिए मिलता है। आप देखिए around the one and half month का जो समय है उसके अंदर इलेक्शन का जो एक्सरसाइज है उसको कंप्लीट करवाया गया है। तो उसके जो फाइनल फेज का जो वोटिंग है वो आज के दिन आप देखिए कि वहाँ पे वोटिंग है वो कंडक्ट हो रहा है, तो उसी के बारे में यहाँ पे डिस्कस किया गया।
स्टूडेंट, जब भी हम इलेक्शन के बारे में डिस्कस करते हैं तो आपको एक सी विजिल पोर्टल के बारे में आपने रीड किया होगा। सी विजिल पोर्टल क्या है? सिटीजन्स का विजिलेंस है। जब भी किसी पर्सन के द्वारा मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का वायलेशन किया जाता है तो उस समय में सिटीजन्स के द्वारा इस सी विजिल पोर्टल के थ्रू जो आप देखिए अपना एप्लीकेशन, अपना जो रिक्वेस्ट है वो रिक्वेस्ट किया जा सकता है कि इनके द्वारा यहाँ पे सॉरी आप यहाँ पे कंप्लेंट कर सकते हो, रिक्वेस्ट नहीं, मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का वायलेशन किया गया किसी भी कैंडिडेट के द्वारा। नेक्स्ट आप देखिएगा आपको स्वीप का जो प्रोग्राम है वो भी आपको न्यूज़ के अंदर देखने के लिए मिलता है। स्वीप बेसिकली क्या है, अगर आप रिटर्निंग ऑफिसर, अगर आप UPSC के एग्जाम को क्लियर करते हो या आप स्टेट पीसीएस के एग्जाम को क्लियर करने के बाद में आप देखिए कि यहाँ पे आप रिटर्निंग ऑफिसर के रूप से आपको अपॉइंट किया जाएगा। इलेक्शन का एक्सरसाइज आप ही के द्वारा कंडक्ट किया जाएगा, आप ही के लीडरशिप के अंदर में। तो आप देखिए उस दौरान में स्वीप का जो प्रोग्राम है आपके द्वारा भी कंडक्ट किया जाएगा। स्वीप क्या है कि यहाँ पे जो फर्स्ट टाइम वोटर हैं उनको बेसिकली वोटिंग के रिगार्डिंग में अवेयर करना, वोटिंग के अवेयरनेस को जनरेट करने के रिगार्डिंग में डिफरेंट डिफरेंट जो कैंपेन्स हैं किस तरीके से वोटिंग का एक्सरसाइज आपको करना है, जो आपको इस स्वीप प्रोग्राम के थ्रू रिटर्निंग ऑफिसर है, इलेक्शन कमीशन के जो ऑफिशियल्स हैं उनके थ्रू देखने के लिए मिलता है। डोनाल्ड ट्रंप है जो आप देखिए कि यूएस के फर्स्ट प्रेसिडेंट बने हैं, फर्स्ट फॉर्मर प्रेसिडेंट है जिनको कि कन्विक्ट किया गया है केस के रिगार्डिंग में। स्टूडेंट जब भी यूएस के प्रेसिडेंट के बारे में डिस्कस किया जाता है तो आप देखिए कि आपको एक बेसिक इन्फॉर्मेशन जरूर से होना चाहिए। इंडिया के अंदर में जब जब भी कोई प्रेसि जब भी कोई पर्सन है जो यहाँ पे प्रेसिडेंट की पोस्ट के ऊपर में है, या आप देखिए कि यहाँ पे गवर्नर का जो पोस्ट है उस पर है कोई पर्सन, तो उसको आर्टिकल वन थ्री सिक्सटी वन के थ्रू कुछ इम्यूनिटीज आपको देखने के लिए मिलती हैं, जो बेसिकली आर्टिकल 14 के एक्सेप्शन के रूप से हैं इंडिया के अंदर में। और आप देखिए कि 361 जो आर्टिकल है, 361 जो आर्टिकल है उसके अंदर में उनको कुछ एक्सेप्शन है जिसके अंदर उनको जो इम्यूनिटी है वो ग्रांट किया गया है कि जब भी वो प्रेसिडेंट एंड गवर्नर पावर के ऊपर है उनके अगेंस्ट में जो केस है वो नहीं इनिशिएट किया जा सकता है उनकी इम्यूनिटी को देखते हुए। नेक्स्ट अगर हम डिस्कस करें, ये डोनाल्ड ट्रंप का जो फॉर्मर प्रेसिडेंट है यूएस के, उन्हीं का जो बेसिकली डिस्कस किया गया है यहाँ पे कि कैसे आप देखिए कि उनको यहाँ पे कन्विक्ट किया गया एक ओल्ड केस के अंदर में। नेक्स्ट स्टूडेंट्स यहाँ पे डिस्कस ये किया गया है कि क्या वहाँ पे जो पर्सन को अगर कन्विक्ट कर दिया जाता है क्या इलेक्शन को कंटेस्ट कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं, तो स्टूडेंट्स वहाँ पे इलेक्शन को जो कंटेस्ट है वो कर सकते हैं। डोनाल्ड ट्रंप के द्वारा जो प्रेसिडेंटियल इलेक्शन है उसके अंदर उनके द्वारा पार्टिसिपेट किया जा सकता है। चेन्नई के पर्सपेक्टिव से डिस्कस किया गया है। आप देखिए कि डब्ल्यू एम ओ के द्वारा डब्ल्यू एम ओ के द्वारा एनालिसिस किया गया था कि जो 2023 का जो ईयर है, 2023 के ईयर के अंदर जो टेम्परेचर है वो इंक्रीज हुआ 1.4, 1.45 डिग्री जो सेंटीग्रेड है उसके रिगार्डिंग में आपको जो अबाउट टेम्परेचर है वो देखने के लिए मिलता है। जो प्री इंडस्ट्रियल एरा है उससे अबाउट जो मीन टेम्परेचर है वो आपको देखने के लिए मिलेगा।
फिर आप देखिए कि 2024 के समय में इंडिया के अंदर जो हीट वेव का जो कंडीशन है वो डेवलप हुआ है। तो स्टूडेंट्स जिस तरीके से यहाँ पे जो समर के अंदर टेम्परेचर का इंक्रीज होना या जो मीन टेम्परेचर है उसका इंक्रीज होना, उसी के बारे में डिस्कस किया गया है। चेन्नई एक एग्जाम्पल यहाँ पे सेट कर सकता है इंडिया के अंदर में, क्योंकि इंडिया के जो अर्बन एरियाज़ हैं, इंडिया के जो अर्बन एरियाज़ है वहाँ पे आप देखिए कि आपको टू मच कॉन्क्रीट है वो देखने के लिए मिलता है, टू मच कॉन्क्रीट है वो देखने के लिए मिलेगा अर्बन एरिया के अंदर में। जो ग्रीन स्पेस है, जो ग्रीन स्पेस है वो भी काफ़ी कम है। ग्रीन स्पेस काफ़ी कम होने की वजह से, टू मच कंक्रीट होने की वजह से आप देखिए कि not even the day time, आपको नाइट टाइम के समय भी जो टेम्परेचर है वो काफ़ी ज़्यादा हायर आपको देखने के लिए मिलता है। स्टूडेंट्स इंडिया के जो अर्बन एरियाज हैं उनको आप देखिए कि अर्बन यहाँ पे हीट के जो आइलैंड्स हैं उनके बारे में भी डिस्कस किया गया है कि अर्बन हीट आइलैंड्स के रूप से इंडिया के जो अर्बन सिटीज़ है वो यहाँ पे डेवलप हुए हैं। वहाँ पे जो टेम्परेचर आपको हायर क्यों देखने के लिए मिलता है अगर हम नियर बाई रूरल एरिया के साथ में कंपेयर करें तो कंक्रीट है, ग्रीन स्पेस कम है, टू मच कंक्रीट है, ग्रीन स्पेस कम है। इसके अलावा आप देखिए कंक्रीट के अंदर हीट का जो ट्रैप का जो सिचुएशन है वो भी आपको देखने के लिए मिलेगा कि काफ़ी कंक्रीट का जो कंक्रीट का जो एरिया है वो काफ़ी देर से ठंडा होता है स्टूडेंट्स। अगर वहाँ पे हीटिंग के लिए उसको टाइम लगता है तो उसका जो कूलनेस के अंदर भी आपको जो टाइम है वो देखने के लिए मिलेगा। आप देखिए कि जब भी हम सोइल के बारे में डिस्कस करते हैं रूरल एरिया के अंदर में, तो सोइल जो है बेसिकली आप देखिए कि इसका जो स्पेसिफिक हीट ऑफ रेजिस्टिविटी है वो इस तरीके से है कि सोइल सबसे आपको जो टेम्परेचर हाई भी कब कम समय के अंदर आपको देखने के लिए मिलेगा। इसका जो कूलनेस है वो भी आपको काफ़ी जल्दी है वो देखने के लिए मिलता है सोइल के पर्सपेक्टिव से। तो स्टूडेंट्स इसी एरिया, इसी वजह से जो रूरल एरियाज़ के अंदर में आपको जो टेम्परेचर है वो लिटिल बिट लेस देखने के लिए मिलता है। ग्रीन स्पेस कम है, टू मच कंक्रीट है, हीट का जो ट्रैप का सिचुएशन आपको देखने के लिए मिलेगा। एयर कंडीशंस हैं, एयर कंडीशंस की वजह से भी आप देखिए कि जो टेम्परेचर है वन टू डिग्री है वो राइज करता है, क्योंकि टू मच एयर कंडीशंस का यूज़ है वो भी आपको अर्बन एरियाज़ के अंदर देखने के लिए मिलेगा। और अब तो प्रेजेंट समय में सर्वाइवल के पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट है एयर कंडीशंस, क्योंकि आप देखिए कि सभी लोगों के द्वारा अगर एयर कंडीशंस यूज़ किया जाएगा तो वहाँ पर जो टेम्परेचर है वो भी राइज का सिचुएशन है। इसके अलावा स्टूडेंट्स अगर हम डिस्कस करें यहाँ पे चेन्नई के द्वारा किस तरीके से एग्जाम्पल सेट किया जाता है, कोस्टल सिटी है, कोस्टल सिटी के अंदर आप देखिए कि ह्यूमिडिटी आपको काफ़ी ज़्यादा देखने के लिए मिलता है। और कोस्टल सिटी के रिगार्डिंग में जो हीट वेव के डिफरेंट क्राइटेरिया जैसे कि 30 डिग्री सेंटीग्रेड का क्राइटेरिया है, 4 टू 5 डिग्री यहाँ पे जो टेम्परेचर है वो राइज करना चाहिए। प्लेन्स के अंदर में कितना टेम्परेचर होना चाहिए जिससे कि उसको यहाँ पे हीट वेव का कंडीशन बताया जा सकता है आईएमडी के द्वारा, इसके बारे में आपको ज़रूर से पता होना चाहिए। इसके अलावा students UN habitat green space है, मियावाकी का जो फॉरेस्ट का ये कॉन्सेप्ट है जो UPSC के द्वारा 2022 के प्रीलिम्स के अंदर क्वेश्चन पूछा गया था कि मियावाकी कॉन्सेप्ट क्या है, कि कुछ ट्रीज को आप प्लांट करते हो अर्बन एरिया के अंदर में, जो एक जापानीज टेक्निक है, जापानीज टेक्निक है मियावाकी मेथड, तो उसके थ्रू में यहाँ पे चेन्नई के अंदर में एक हीट को बेसिकली कंट्रोल किया जा सकता है, उसके बारे में डिस्कस किया गया है। इसके अलावा स्टूडेंट्स चेन्नई का खुद का जो क्लाइमेट एक्शन प्लान्स हैं उनके बारे में डिस्कस किया गया है। एकमात्र ऐसा सिटी है इंडिया के अंदर में जिसके खुद के क्लाइमेट एक्शन प्लान्स हैं वो आपको देखने के लिए मिलते हैं। इसके अलावा स्टूडेंट्स यूएन हैबिटाट के द्वारा जो सजेस्ट किया गया उसको चेन्नई को इम्प्लीमेंट करना चाहिए, जिससे कि यहाँ पे एक एग्जाम्पल है वो सेट कर सके इंडिया के अंदर में। नेक्स्ट अगर हम डिस्कस करें स्टूडेंट्स, आप देखिए कि क्लाइमेट चेंज के ही इम्पैक्ट्स के बारे में डिस्कस किया गया है। ये क्लाइमेट चेंज के ही इम्पैक्ट है बेसिकली आप समय समय पे लैंडस्लाइड का होना, नॉर्थ ईस्ट के अंदर मानसून आने की वजह से आप देखिए कि लैंडस्लाइड है उसका इंसिडेंट देखने के लिए मिला, फ्लड का जो सिचुएशन है वो भी क्रिएट हुआ है, रेमल जो साइक्लोन है उसका भी इम्पैक्ट वहाँ पे आपको नॉर्थ ईस्ट एरिया के अंदर देखने के लिए मिलेगा। हमारे जो आप देखिए कि नॉर्दर्न पार्ट के कुछ स्टेट्स के अंदर में ब्रूटल आपको जो हीट वेव का जो कंडीशन है वो देखने के लिए मिलता है। कुछ इलेक्शन कमीशन के जो ऑफिशियल्स हैं आप देखिए उनका भी यहाँ पे इलेक्शन के रिगार्डिंग में उनके जो कुछ कैजुअलिटीज हैं वो सामने आई हैं। इलेक्शन कमीशन के कुछ ऑफिशियल्स हैं उनको वो इलेक्शन के अंदर में पार्टिसिपेट कराने के लिए गए थे, कुछ सिक्योरिटी डिपार्टमेंट्स हैं, कुछ डिफरेंट डिपार्टमेंट्स हैं, और उनका जो हेल्थ का जो कंडीशन है ऑलरेडी डिटोरिएटिंग कंडीशन के अंदर में था, उनका किसी का डेथ भी हुआ है स्टूडेंट्स। इस तरीके का जो कैजुअलिटीज हैं वो भी सामने आई हैं। तो स्टूडेंट्स आप देखिए कि टेम्परेचर राइज है, हीट वेव है, फ्लड का जो सिचुएशन है, लैंडस्लाइड का जो सिचुएशन है, इन सभी के बारे में डिस्कस किया गया। ये क्या इम्पैक्ट करता है कि क्लाइमेट चेंज है वो रियल है। क्लाइमेट चेंज स्टूडेंट्स रियल है। क्लाइमेट चेंज को यहाँ पे डील करने के लिए एक प्रॉपर एक्शन प्लान है वो ज़रूर से होना चाहिए, जैसे कि यहाँ पे चेन्नई को एज ए एग्जाम्पल सेट करने के पर्सपेक्टिव से डिस्कस किया गया। नेक्स्ट अगर हम डिस्कस करें इलेक्शन के बारे में ही डिस्कस किया गया है। आप देखिए इलेक्शन कमीशन के द्वारा 95,000 जो रैलीज हैं उनके रिगार्डिंग में जो परमिशन है उसको ग्रांट किया गया था वेस्ट बंगाल के अंदर में। स्टूडेंट्स वेस्ट बंगाल का जो सिलीगुड़ी है उसके पर्सपेक्टिव से भी एक न्यूज़ है उसको मेंशन किया गया था आज ही के न्यूज़पेपर के अंदर में। सिलीगुड़ी आप देखिए कि जो दोआर का जो रीजन है, जो northern part of West Bengal है, वहाँ के रिगार्डिंग में सिचुएटेड है। और यहाँ पे रैलीज के बारे में डिस्कस किया गया तो आप देखिए कि इलेक्शन के दौरान में जो रैलीज अगर आपको कैरी करना है, कोई भी मीटिंग आपको कैरी करना है, तो वहाँ पे जो लोकल रिटर्निंग ऑफिसर हैं या इलेक्शन कमीशन के जो ऑफिशियल्स हैं उनका परमिशन है वो ज़रूरी हुआ करता है। इवन स्टूडेंट्स रैलीज के अंदर में अगर आपको कोई व्हीकल्स को यूज़ करना है तो उसका भी जो परमिशन है लिया जाता है रिटर्निंग ऑफिसर जो इलेक्शन कमीशन के जो ऑफिशियल्स हैं उनके ही थ्रू में। नेक्स्ट अगर हम डिस्कस करें आसाम के अंदर में जो गिब्बोन का जो हैबिटाट है उसके रिगार्डिंग में आप देखिए कि रेलवे के द्वारा जो कैनोपी का जो ब्रिज है उसको कंस्ट्रक्ट किया जाएगा। गिब्बोन्स के बारे में अगर हम डिस्कस करें 20 यहाँ पे गिब्बोन्स का जो स्पीसीज है उसके अंदर में जो वेस्टर्न हिलो गिब्बोन्स है उनका जो प्रेजेंस है इंडिया के अंदर आपको देखने के लिए मिलता है। आप देखिए कि इंडिया के अंदर कौन से गिब्बोन्स हैं, वेस्टर्न हिलो गिब्बोन्स है वो प्रेजेंस उनका पाया जाता है। स्टूडेंट्स वेस्टर्न हिलो गिब्बोन्स के बारे में अगर हम डिस्कस करें तो ये आपको आर्बो आर्बो जो रियल है।
आर्बोरियल जो देखने के लिए मिलेंगे, मीन्स पेड़ों का जो कैनोपी है उसी एरिया के अंदर ये रहा करते हैं। और आप देखिए कि कैनोपी के अंदर रहने की वजह से काफ़ी सारे जो फॉरेस्ट एरिया के अंदर ट्री हैं उनको कट किया गया है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के रिगार्डिंग में। इसी टॉपिक को हमने कुछ दिन पहले डिस्कस किया था प्रीलिम्स के जो फैक्ट है उसके रिगार्डिंग में। तो आप देखिए कि यहाँ पे जो ब्रिज है वो बनाया गया है जिससे कि ये आराम से अपना जो मूवमेंट है उसको कैरी कर सके। अगर हम इंडिया के अंदर ओनली जो एप स्पीसीज है वो कौन सा आपको देखने के लिए मिलता है, हिल्लो गिब्बोन का जो वेस्टर्न हिल्लो गिब्बोन है ओनली एप स्पीसीज है वो देखने के लिए मिलेगा। आईयूसीएन स्टेटस क्या है स्टूडेंट्स, वेस्टर्न हिल्लो गिब्बोन का आईयूसीएन स्टेटस है एंडेंजर्ड। हमारा वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट का जो शेड्यूल वन है, साइट्स का जो अपेंडिक्स वन है उसके अंदर इनको प्रोटेक्ट किया गया है। ईस्टर्न हिल्लो गिब्बन्स के बारे में अगर हम डिस्कस करें तो ईस्टर्न जो हिल्लो गिब्बन्स है उनका जो आईयूसीएन स्टेटस है वो आपको वल्नरेबल देखने के लिए मिलेगा। इंडिया के अंदर जो वेस्टर्न जो हिल्लो गिब्बन्स है उनका आईयूसीएन स्टेटस क्या है स्टूडेंट्स, एंडेंजर्ड है। गिब्बोन सेंचुरी कहाँ पे सिचुएटेड है, आसाम के अंदर सिचुएटेड है। होलांगपुर नाम का जो एरिया है वहाँ पे हिल्लो गिब्बोन सेंचुरी है वो सिचुएटेड है। होलांगपुर सेंचुरी को आप देखिए गिब्बोन सेंचुरी के रूप से भी जानते हैं। इसके अलावा स्टूडेंट्स अगर हम डिस्कस करें यहाँ पे गिब्बोन्स के ही पर्सपेक्टिव से तो आप देखिए कि एक जो ग्लोबल गिब्बोन्स का जो नेटवर्क है उसको चाइना के अंदर मीटिंग है वो ऑर्गेनाइज हुआ था 2023 के दौरान में। नेक्स्ट अगर हम डिस्कस करें जर्मनी के अंदर में आप देखिए कि एक यहाँ पे लोन वोल्फ अटैक का जो सिचुएशन है वो देखने के लिए मिला है, नाइफ अटैक है उसके रिगार्डिंग में लोन वोल्फ अटैक का जो सिचुएशन है वो देखने के लिए मिलता है। इंडिया के अंदर में क्या स्टूडेंट्स लोन वोल्फ अटैक है वो पॉसिबल है। तो आप देखिए कि लोन वोल्फ अटैक अगर किसी भी पर्सन के द्वारा किया जाता है, मीन्स अकेला ही कोई पर्सन मोटिवेट होकर कोई भी वेपन को यूज करके मास डिस्ट्रक्शन करने का कोशिश किया जाए तो बेसिकली आप देखिए कि लोन वोल्फ अटैक इंडिया के अंदर पॉसिबल नहीं है। एक तो जॉइंट फैमिली स्ट्रक्चर होने की वजह से फैमिली वैल्यूज आपको कुछ देखने के लिए मिलती हैं। जब कोई पर्सन आइसोलेटेड है, ये आइसोलेटेड फैमिली स्ट्रक्चर है, टू मच टेक्नोलॉजी के थ्रू उसका किसी के द्वारा ब्रेन वॉश किया गया तो उस समय में आपको जो लोन वोल्फ अटैक है वो पॉसिबल है स्टूडेंट्स। नेक्स्ट आप देखिए कि यूएस एंड जो चाइना है उनके जो लीडर्स हैं उनकी मीटिंग के बारे में है, एग्जाम के पर्पज से नहीं इंपॉर्टेंट है। यमन के द्वारा आप देखिए कि जो रेबल्स को जो थ्रेट, यमन के जो रेबल्स हैं उनके द्वारा थ्रेटेंड किया गया है यूएस एंड यूके का जो स्ट्राइक है उसके पर्सपेक्टिव से। यमन के अंदर आपको जो होती रिबेलियंस है वो देखने के लिए मिलते हैं, जिनके द्वारा रेड सी के एरिया के अंदर भी जो अटैक है वो किया गया था। काफ़ी सारे यूएस यूके के जो कार्गोस हैं उनके ऊपर जो अटैक है वो आपको देखने के लिए मिलता है, जब से इसराइल के द्वारा काउंटर अटैक किया गया गाजा के एरिया के अंदर में। नेक्स्ट आप देखिए ताइवान के रिगार्डिंग में है, एग्जाम के पर्पज से वो नहीं इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा स्टूडेंट्स अगर हम डिस्कस करें यहाँ पे रशिया यूक्रेन क्राइसिस के बारे में डिस्कस किया गया है, ट्रंप का जो बेसिकली केस है उसके बारे में डिस्कस किया गया है, तो ये सब उन्हीं सब के पर्सपेक्टिव से डिस्कशन है यहाँ पे। तो this is all about the today's newspaper discussion. आज कुछ ज़्यादा कुछ newspaper के अंदर डिस्कशन के पर्सपेक्टिव से जो न्यूज़ है वो नहीं था, तो ये आज का newspaper डिस्कशन है। जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको मिला हो उसको नोट डाउन कीजिए, उसको आप नोट डाउन करने के साथ उसको रीड और रिवाइज जरूर से कीजिए। Thank you students, thank you very.